जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं बिहार के जो है एक जिला है जिसमें 246 पदों पर आशा की बहाली निकाली गई है और ये आशा की बहाली जो होगी वो दिसंबर महीना के 31 तारीख तक में पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया जाएगा। इसका क्या क्या प्रोसेस है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास चाहिए और इसकी क्या योग्यता है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। और ये जो जानकारी देंगे वो हिंदुस्तान की जो एक पेपर कटिंग है और इसी पेपर कटिंग के माध्यम से आपको जानकारी देंगे। और यहाँ पे बताया गया इकतीस तक जिले में होगी जो है दो सौ छियासी आशा की जो है बहाली। और यहाँ विस्तार में जैसे कि देख सकते हैं ये जो बहाली निकल कर आई हुई है ये बहाली है मुजफ्फरपुर जिला की। और इसमें बताया गया कि जिले में इकतीस दिसंबर तक जो है दो सौ छियासी आशा कार्यकर्ताओं की बहाली होगी, यानी कि इसी साल के 2022 साल के अंतिम महीना जो इकतीस दिसंबर तक पूरी तरह से बहाली कर दिया जाएगा। और इसमें यह भी बताया गया है कि आशा कार्यकर्ता बनने के लिए दसवीं पास जो होना जरूरी है। अगर आप दसवीं पास हैं तो आप जो इसके लिए फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, वो चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो। इसमें यह भी बताया गया कि पहले जो क्या था कि इसको भर्ती के लिए आठवीं पास ही जरूरी खोजता था, लेकिन अब जो इसे बढ़ा करके दसवीं कर दिया गया है। और राज्य के स्वास्थ्य समिति ने समिति ने आशा भर्ती के लिए जो है दिशा निर्देश भेज दिए हैं। जिला स्वास्थ्य विभाग के जो है ना डीपीएम भगवान प्रसाद वर्मा ने उक्त जानकारी देते हुए गुरुवार को बताया कि यह बहाली मुखिया जो है आम सभा कर के करेंगे, यानी कि ये जो पूरी तरह से बहाली होगा मुखिया के अंदर किया जाएगा, ठीक ना। ये आपके जो गांव के मुखिया होंगे उसी के अंदर ये सारा चीज़ दिया गया। और यहाँ पे बताया गया कि डीपीएम ने बताया कि आशा बहाली के लिए जो है ना सभी पीएचसी प्रभारी को भी जो है निर्देश भेज दिए गए हैं। और यहाँ पे ये भी कहा गया है कि आश, आशा कार्यकर्ता बनने के लिए अभ्यर्थी को उसी वार्ड का निवासी होना चाहिए जहाँ आशा की जरूरत है। यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे कहा गया है अगर आप अगर मुजफ्फरपुर जिला के अगर वार्ड नंबर नौ में आशा की अगर बहाली है तो अगर नौ नंबर वार्ड की ही महिला जो है उस उसी वार्ड का नौ नंबर वार्ड की ही महिला जो आशा के लिए वहाँ पे फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अगर आप दस नंबर की हैं, अगर नौ नंबर की बहाली है तो आप जो है दस नंबर वाला जो है नौ में जो है बहाली के लिए जो है फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते। यहाँ पे साफ साफ कहा गया है कि जो है अभ्यर्थी को जो उसी वार्ड का निवासी होना चाहिए जहां आशा की जरूरत है। अगर नौ नंबर वार्ड में आशा की जरूरत है तो आप भी नौ नंबर वार्ड का ही होना चाहिए। और इसमें आगे बताया गया कि डीपीएम ने बताया है कि इसी हफ्ते से जो है ना बहाली के लिए जो है आवेदन भी लिए जाएंगे, ये आवेदन लिया जाएगा। चयन के लिए यानी कि आपको किस प्रकार से जो चयन होगा, आपका फॉर्म फिलअप किस प्रकार से होगा वो भी बताया गया यहाँ पे। चयन के लिए जो प्रखंड स्तर पर ए एन एम या आशा फैसिलेटर को समन्वित किया गया, यानी कि आपको जो चयन का प्रक्रिया होगा ये इनके द्वारा किया जाएगा। प्रखंड स्तर पर जो ए एन एम होती है और आशा जो फैसिलेटर होती है, समन्वयक होता है, उन्हीं के द्वारा किया जाएगा। समन्वय की जिम्मेवारी आम सभा नियोजित कराने की होगी और इन्हीं दोनों के अलावा जो है आम सभा नियोजित किया जाएगा। और चयन से पहले जो आशा कार्यकर्ताओं के लिए जो है आवेदन करने वाले अभ्यर्थी को ये बताएंगे कि आशा का कामकाज क्या होता है, ठीक ना। और ये हो गया ये सारा प्रोसेस। और यहाँ पे जो है शॉर्टकट में ये भी बताया गया है कि अभ्यर्थी का दसवीं पास होना जरूरी है और इसी हफ्ते में होगा आवेदन, और अभ्यर्थी उसी वार्ड का होना चाहिए जहाँ पे आशा की जरूरत है।
और आवेदन की योग्यता रजिस्टर में होगी दर्ज। अगर आम सभा होगी तो वहाँ पे जो है आम सभा के लिए जो है दिन अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता रजिस्टर में क्या क्या रजिस्टर में जो रजिस्टर में अंकित किया जाएगा और आम सभा में जो फैसला किया जाएगा उसे भी रजिस्टर पे नोट किया जाएगा और मौजूद लोग उस पर जो है हस्ताक्षर भी करेंगे। ग्रामीण क्षेत्रों में जो है एक हज़ार की आबादी पर एक आशा की बहाली होगी। गांव की बात करें तो एक हज़ार लोग पर जो है एक आशा की जो यहाँ पे बहाली किया जाएगा और साठ दिन के भीतर सर्टिफिकेट का भी जांच किया जाएगा। अगर आप मैट्रिक पास हैं, अगर बिहार बोर्ड से हैं तो बिहार बोर्ड की जो है बीबी कॉलेजिएट स्थित बोर्ड के पास आपका सर्टिफिकेट भेजा भेजा जाएगा और सर्टिफिकेट का आपका जाँच किया जाएगा कि ये सर्टिफिकेट पूरी तरह से ओरिजिनल है या नहीं है या किसी तरह से फर्जीवाड़ा के रूप में जो बनवाया गया है। अगर आप बिहार के अलावा अदर बोर्ड से आते हैं, अगर आसपास के झारखंड हो गया, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर यूपी का हो गया, तो आपके बोर्ड के पास जो आपका सर्टिफिकेट को भेजा जाएगा और वो चेक होने के बाद ही जो आगे का प्रोसेस किया जाएगा। और इसमें अगर ऑनलाइन आवेदन की बात करें, यानी सॉरी ऑनलाइन आवेदन तो इसमें नहीं लिया गया है, ना ही ये बताया गया कि ऑफलाइन आवेदन होगा। तो आपको जो आवेदन करने के लिए जो आपको क्या करना है, आपको प्रखंड स्तर पर जो ए एन एम और आशा फैसिलिटेटर होती है इनके पास आपको जाना है और इन्हीं के माध्यम से आप जो ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। और ये आपका मुखिया जो होगा और ये तीनों के पास जो ही जो है ना ऑनलाइन आवेदन की जो है प्रक्रिया किया जाएगा। तो ये मुखिया जो है पूरा जिम्मेवार मुखिया के ऊपर ही रखा गया है और ये जो आवेदन करेंगे ये ऑफलाइन ही होगा। और यहाँ पे पूरी क्लियर तरह से भी नहीं बताया गया कि ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा। तो यहाँ पे जो है हमें जो ऐसा लग रहा है कि ये जो है ऑफलाइन ही प्रक्रिया होगा आवेदन। तो आपको जो अपने प्रखंड का जो ए एन एम होती है उनको पास उनके पास जाना है या फिर आशा जो फैसिलिटेटर के पास आपको चल जाना है और उनसे मिल करके आपको जो आवेदन अपना भर लेना है। और ये जो बहाली है वो मुजफ्फरपुर के लिए ही है। आप किस जिला से आते हैं आप comment सेक्शन में करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो Like comment share जरूर करें। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।